So hello guys, welcome to my channel Dreams Unlimited Classes. आज हम पढ़ने वाले हैं बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट जो फ़र्स्ट ईयर में हैं, उनके पास एईसीसी हो गई। कई बच्चों को एईसीसी फर्स्ट सेमेस्टर में मिलती है तो कई स्टूडेंट को सेकंड सेमेस्टर में मिलती है। सो गाइज़, ये हमारा फर्स्ट चैप्टर है भाषिक संप्रेषण स्वरूप और सिद्धांत। ये हमारा पार्ट टू है। अगर आपको पार्ट वन देखना है तो आप अपने सामने जो आई बटन देख रहे हैं उस पर क्लिक करके आप पार्ट वन पे जा सकते हैं। सो गाइस, ये जो वीडियो है ये सोल, एनसीवेब, रेगुलर और जो बच्चे इग्नू कर रहे हैं ये उनके लिए भी इम्पोर्टेंट रहने वाली है। सो चलो स्टार्ट करते हैं। हमारा जो सबसे पहला टॉपिक है वो ये है sampreshn ka mhetv, मतलब कम्युनिकेशन की इम्पोर्टेंस क्या है। ठीक है, सो हम स्टार्ट करते हैं। संप्रेषण के महत्व को समझने के लिए संप्रेषण के संयोजन को जानना आवश्यक है। क्योंकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और हम सब अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हमें एक दूसरे के साथ संप्रेषण करना पड़ता है और इसलिए संप्रेषण मानव जीवन का अभिन्न हिस्सा है। सो गाइस, जैसा कि आप जानते हैं, अगर हमें किसी से कोई चीज़ भी मांगनी है तब भी हम संप्रेषण के द्वारा मांगते हैं। हम कहीं ना कहीं एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं। ठीक है, किस लिए निर्भर हैं? संप्रेषण के माध्यम से हम एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं। अगर हमें अपनी कोई ज़रूरत पूरी करनी है, अगर हमें किसी की कोई ज़रूरत है, तब भी हम संप्रेषण के माध्यम से ही उस तक अपनी ज़रूरत को पहुंचा सकते हैं। इसी को संप्रेषण कहते हैं। तो इसलिए जो संप्रेषण है वो मानव जीवन का एक अभिन्न हिस्सा है। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले हम फर्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, वो है व्यक्तिगत ज़रूरत। ठीक है, हम सब की कुछ व्यक्तिगत ज़रूरत होती हैं और उनको पूरा करने के लिए हम संप्रेषण करते हैं। सो गाइस, देखो क्या होता है कि हर किसी व्यक्ति की अपनी अपनी ज़रूरतें होती हैं और अगर व्यक्ति को उनको पूरा करना है तो हमें किसी ना किसी से संप्रेषण मतलब कम्युनिकेशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आगे देखते हैं, दैनिक दिनचर्या, खाना पीना, प्रेम, सेवा इत्यादि से संबंधित हमारी बहुत सी ज़रूरतें होती हैं जो बिना संप्रेषण के पूरी नहीं हो सकती। सो गाइस देखो, अगर आपको खाना खाना है तब भी आप अगर अपने घर में अगर आपकी मम्मा खाना बनाती है तो अपनी मम्मा को कहते होगे कि भाई खाना खाना है मुझे, रोटी दे दो। तो देखो, और अगर आप किसी से भगवान के मंदिर जाते हैं तो अगर आप मंदिर भी जाते हैं तो आप भगवान से भी कहीं ना कहीं संप्रेषण कर रहे होते हैं, किसी की सेवा करते हैं तब आप संप्रेषण करते हैं। तो ये है कि मानव जीवन में संप्रेषण किसी ना किसी तरीके से तो होना ही होना है, चाहे वो आप खाने पीने के लिए, प्रेम के, सेवा से कहीं ना कहीं आप संप्रेषण करेंगे ही, क्योंकि संप्रेषण के बिना हमारी ज़िंदगी अधूरी है, हम कुछ भी नहीं हैं।
क्योंकि जैसे हमारी ज़िंदगी में खाना खाना हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी हम जी सकेंगे। ऐसी संप्रेषण भी हमारी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, तभी हम दुनिया को जान सकेंगे, पहचान सकेंगे। सब कुछ संप्रेषण ही होता है। संप्रेषण के माध्यम से ही हम किसी व्यक्ति से अपनी भावना, अपने विचार को व्यक्त कर पाते हैं। हमारा जो सेकंड पॉइंट है वो है व्यक्तिगत संबंध। व्यक्तिगत संबंध आने के लिए भी संप्रेषण नितांत ज़रूरी है। बिना बातचीत के हम यह व्यक्तिगत संबंध बना ही नहीं सकते। जीवन की सबसे बड़ी उपलब्ध हमारे व्यक्तिगत संबंध ही होते हैं, जो बातचीत के द्वारा ही पोषित होते हैं। उदाहरण के लिए एक माँ का अपने बच्चे को प्यार के साथ सही और गलत की पहचान कराना या बच्चे को अपने विद्युत माता पिता की सेवा कराना, और ये सारे संबंध संप्रेषण से ही संचालित होते हैं। सो गाइस, जो व्यक्तिगत संबंध ये होता है, जैसे अगर अपनी माँ जो है अगर अपने बच्चे से प्रेम करती है तो वो अपने प्रेम का इजहार कैसे करती है, वो अपने संप्रेषण के माध्यम से ही करती है। जो बच्चा है अपने माता पिता का आदर कैसे कर सकता है, सेवा से करता है, और सेवा कैसे होती है, संप्रेषण के माध्यम से ही हो सकती है। सो गाइस, ये है कि हमारे जो व्यक्तिगत संबंध होते हैं वो भी कहीं ना कहीं संप्रेषण पे ही आधारित होते हैं। हमारा जो नेक्स्ट है वो है सूचना। मनुष्य के जीवन का मुख्य कार्य सूचना संग्रहण का होता है और यह कार्य बाल्यावस्था से आरंभ हो जाता है। जैसा अब बच्चा पहली बार पूछता है कि ये क्या है, ऐसा क्यों, जिज्ञासा की यह प्रवृत्ति मानव स्वभाव का अभिन्न हिस्सा है जो संप्रेषण से ही संभव है। अब देखो इसका नेक्स्ट पॉइंट बोला है सूचना। सूचना जो होता है भाई, ये मनुष्य के जीवन का जो है ना ये मुख्य कार्य होता है, है ना, ठीक है। और जो ये सूचना है, जब बच्चा छोटा होता है, बाल्यावस्था उसको कहते हैं, जब बच्चा छोटा होता है, बाल अवस्था में होता है, तब से ही वो आरंभ कर देता है संप्रेषण करना। कैसे करता है कि भाई जब वो छोटा होता है वो पूछता है, अगर उसको कोई चीज़ समझ नहीं आती या वो किसी ऐसी चीज़ को देखता है तो वो पूछता है ये क्या है, ये कैसे है, ये क्यों है। तो ऐसी उसके अंदर एक जिज्ञासा सी उठती है कि मैं इस चीज़ को समझूं कि ये क्या है क्या नहीं है। तो इसी को हम एक संप्रेषण का कहते हैं, क्योंकि बच्चा जब पैदा होता है, उससे जब थोड़ा बड़ा होता है तब वो बाल्यावस्था से ही संप्रेषण करने लग जाता है, ठीक है। तो संप्रेषण संभव है मनुष्य के जीवन में, ठीक है। अब हम अपना नेक्स्ट देख लेते हैं, ये है फोर्थ हमारा आपस में बातचीत। जब वक्ता श्रोता तक अपने संदेश भेजता है तभी संप्रेषण संपन्न होता है। देखो क्या होता है, जब एक व्यता व्यक्ता होता है, वो अपने मतलब कोई व्यक्ति होता है, वो अपनी बात किसी दूसरे से करता है, तब उसको हम संप्रेषण मतलब कम्युनिकेशन का नाम देते हैं, ठीक है। गप संप्रेषण का एक मज़ेदार और मनोरंजन उदाहरण है।
ठीक है, अब जो क्या होता है, कभी कोई व्यक्ति जो होता है अगर कोई जोक मारता है तो ये संप्रेषण का एक मज़ेदार और मनोरंजन उदाहरण है। ठीक है, इसमें भी क्या होता है, जब कोई जोक मारता है दूसरे हंसते हैं तो ये इसको कम्युनिकेशन कहा जाता है। ठीक है, गप के द्वारा हम एक दूसरे के विचारों, भावनाओं और दृष्टिकोणों को समझ समझने का प्रयास करते हैं और ये सब संप्रेषण के बिना संभव नहीं है। अब क्या होता है कि जो गप होती है उसके द्वारा हम एक दूसरे के विचार सुनते हैं, उनकी भावनाएँ क्या होती हैं, कौन कैसा जोक मार रहा है, उन पे हम उनको जज करते हैं। ठीक है, तो ये सब कैसे होता है? संप्रेषण के द्वारा ही तो होता है। अगर कोई व्यक्ति ने जोक मारा, अगर हमें उस पर हंसी आती है तो हम उसका फीडबैक उसे देते हैं, तो ये सब कम्युनिकेशन के द्वारा होता है। ठीक है, और ये सब संप्रेषण के बिना संभव नहीं है। अगर हम कम्युनिकेशन नहीं होता तो ये कम्युनिकेशन के बिना ऐसा सब कुछ नहीं होता। ठीक है, तो ये सब जो भी होता है ये संप्रेषण के द्वारा ही होता है। आग्रह, इस प्रकार का संप्रेषण विज्ञापनों को दिखाने को मिलता है। विज्ञापनों को इस प्रकार बनाया ही जाता है कि वह ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पसंद आए और विज्ञापन इस प्रकार ग्राहकों से आग्रह किया जाता है कि ग्राहक उस वस्तु को लेने का मन बना लेता है। तो क्या होता है, आग्रह होता है कि भाई ये जो होता है संप्रेषण जो होता है ना, उसके माध्यम से विज्ञापनों को दिखाया जाता है और वो ऐसा विज्ञापन होता है कि भाई जो लोग कहते हैं कि भाई हमें इसको लेना ही लेना है। ग्राहक जो होते हैं वो कहते हैं कि अगर जो विज्ञापन में कोई ऐसी ऐड आ जाती है कि भाई किसी वॉच की ऐड आ, आ, आ जाती है, किसी शूज़ की ऐड आ जाती है, तो जो ग्राहक होता है वो कहता है भाई हमें इतने अच्छे शूज़ हैं, हमें इसको लेना ही लेना है। तो भाई इसको भी कम्युनिकेशन एक कहा जाता है। ठीक है, इसको भी कम्युनिकेशन का एक स्तर दिया जाता है जिसको हम आग्रह बोलते हैं। मनोरंजन मानव जीवन की यह सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है। जीवन में स्फूर्ति और उत्साह के लिए मनोरंजन अति आवश्यक है। जब एक ढर्रे पर जीवन चलता है तो उसमें नीरसता आ जाती है। उस नीरसता को दूर करने के लिए मनोरंजन जरूरी है। मनोरंजन के माध्यम से शिक्षा देना भी सुगम एवं सरल होता है और यह कारण भी संप्रेषण जरूरी है। अब क्या होता है कि भाई मनोरंजन जरूरी है, ये भी कम्युनिकेशन के अंदर आता है, क्योंकि क्या होता है जब जीवन चल रहा होता है तो हमारे जीवन के अंदर कहीं ना कहीं निसरता आ जाती है, मतलब डिप्रेशन सा आ जाता है। तो उसको दूर करने के लिए हम जैसे कभी कभार लोग जो काम कर रहे होते हैं तो अपनी थोड़ी निसरता या फिर उबासी को मिटाने के लिए कोई लोग बाहर चले जाते हैं, थोड़ा बाहर का माहौल देखते हैं तो उनका थोड़ा मन शांत हो जाता है और मन अच्छा हो जाता है। ऐसी जो होता है कि भाई अगर कहीं ना कहीं हमारे अंदर डिप्रेशन आ जाता है या फिर कहीं ना कहीं एंजाइटी आ जाती है तो उसको मिटाने के लिए भी मनोरंजन होना चाहिए। हम लोगों से बात करते हैं, कोई जोक मारता है तो हम उस पर हंसते हैं, ये भी एक संप्रेषण का ही अंग है। सो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो Like, Share एंड Comment करना बिल्कुल नहीं भूलना और नीचे जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर देना। इससे हमारी जितने भी न्यू नोटिफिकेशन होगी वो आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहेगी। So thank you so much.